इस मूवी के स्टार्ट में छह एस्ट्रोनॉट्स के ग्रुप को मार्स पर भेजा जाता है। लोग मार्स पर लाइफ को सर्च करने जाते हैं, जहाँ वो लोग लैंड नहीं करते, बल्कि एक स्पेसशिप में ही रहकर एक मशीन के ज़रिए एक कैप्सूल को मार्स तक भेजते हैं, ताकि मार्स के एटमॉस्फेयर से सारे सैंपल्स लिए जा सकें। और जब वो कैप्सूल उन तक आ रहा था तो स्पेस में कुछ टकराने की वजह से उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई थी। अब उन लोगों को उस कैप्सूल को स्पेसशिप तक पहुंचाने में बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ रहा था और आखिर आठ महीनों की मेहनत के बाद वो कैप्सूल उन तक आ रहा था, जिसे लेने के लिए एस्ट्रोनॉट अपनी जान पर खेल कर स्पेस में जाता है। जो एस्ट्रोनॉट उस कैप्सूल को बाहर लेकर गया था, उसका नाम हमें रोरी पता चलता है। उधर स्पेसशिप में इन कैप्सूल के सोइल के सैंपल्स को डॉक्टर ह्यूग टेस्ट करते हैं और इन सोइल सैंपल्स को इंक्यूबेटर में रखने से पता चलता है कि सोइल में एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, यानी मार्स में लाइफ एग्जिस्ट करती है, यानी कि वो ऑर्गेनिज्म इंक्यूबेटर में भी प्रोग्रेस नहीं कर रहा था। इसीलिए डॉक्टर ह्यूग को लगता है कि वो ऑर्गेनिज्म मर गया है। लेकिन जब वो इंक्यूबेटर का टेम्परेचर लो करते हैं तो वो ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्ड करता है। कुछ ही दिनों में हम देखते हैं कि वो ऑर्गेनिज्म मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में चेंज हो जाता है। दूसरी तरफ़ अर्थ के लोग ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए थे कि मार्स पर भी लाइफ एग्जिस्ट करती है। अब स्पेसशिप से एस्ट्रोनॉट और स्कूल के बच्चे वीडियो चैट करते हैं, जहाँ पर वो बच्चे इस एलियन का नाम केल्विन सजेस्ट करते हैं। यानी वो ऑर्गेनिज्म जो हमें मार्स से मिला था, वो छोटा होने के बावजूद डॉक्टर से हैंडशेक कर रहा था। और ये सब देखकर एस्ट्रोनॉट्स काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गए थे कि कुछ ही सेंटीमीटर का ऑर्गेनिज्म इतना ज़्यादा कैसे रिस्पॉन्स कर सकता है। अब यहाँ कुछ दिन गुजर जाते हैं और वो ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्ड करना बिल्कुल बंद कर देता है और फिर डॉक्टर ह्यूग इसे शॉक देते हैं, जिससे वो एकदम से उठकर उनके हाथ के ऊपर आ जाता है। एलियन ऑर्गेनिज्म केल्विन ने डॉक्टर का हाथ इतनी ज़ोर से पकड़ा था कि उनके हाथ के अंदर से बोन्स फ्रैक्चर हो जाती हैं और दर्द से वो बेहोश हो जाते हैं और जैसे ही केल्विन डॉक्टर का हाथ छोड़ता है, डॉक्टर अपना हाथ बाहर निकाल लेते हैं। अब वो ऑर्गेनिज्म इस इंक्यूबेटर से बाहर आना चाहता था, लेकिन इंक्यूबेटर की ओपनिंग पर वो क्लोज होने की वजह से बाहर नहीं आ सकता था। वो ग्लव्स से बाहर आने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन ग्लव्स हाई मटेरियल के बने हुए थे और अब वो ऑर्गेनिज्म एक इलेक्ट्रिक पेन इस ग्लव्स के अंदर डालता है और इसे बाहर आ जाता है। उधर उनकी लैब में एक चूहा भी था। ऑर्गेनिज्म जल्दी से चूहे के ऊपर चला जाता है और चंद ही सेकंड में इसे अपने अंदर गोल्फ कर लेता है और ऐसे हम देखते हैं कि इस ऑर्गेनिज्म का साइज़ एकदम से बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया था। अब यहाँ रोरी स्पेसशिप के इस हिस्से में आता है जहाँ लैब थी। वो ह्यू को बाहर निकालना चाहता था, लेकिन ऑर्गेनिज्म केल्विन इसकी टांग के साथ आ जाता है। इसीलिए बाहर से दूसरे एस्ट्रोनॉट्स को इस जगह का दरवाज़ा बंद करना पड़ता है और वो इन लोगों की जान खतरे में नहीं डाल सकते थे और इसीलिए वो सब ऐसा करते हैं। यहाँ बाहर से बाकी एस्ट्रोनॉट्स उनको इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे, जिससे वो ऑर्गेनिज्म इसके पाँव से दूर हो जाए। उधर स्पेसशिप की कैप्टन डॉक्टर रोरी को इंस्ट्रक्शन देती है कि वो एक कैंडल जलाए, जिससे हीट पैदा होगी और उसको उस एलियन के पास करे, जिससे वो तुम्हारा पाँव छोड़ देगा, क्योंकि वो जानती थी कि एलियन हीट बर्दाश्त नहीं कर सकता। जैसे हमने पीछे देखा था कि डॉक्टर ह्यूग ने ज़िंदा रखने के लिए इंक्यूबेटर का टेम्परेचर लो किया था। यहाँ वो ऑर्गेनिज्म रोरी का पाँव तो छोड़ देता है, लेकिन जल्दी से ही उसके मुँह के अंदर चला जाता है।
ऐसे वो एस्ट्रोनॉट रोरी मर जाते हैं। हमें पता चलता है कि इस ऑर्गेनिज्म केल्विन के अंदर बहुत ज़्यादा दिमाग है, जिसका यूज़ करके वो पहले इंक्यूबेटर से भी निकल गया था और अब उसने रोरी को भी मार दिया था। केल्विन अपने दिमाग की हेल्प से सब प्लान कर सकता था और सभी को मार सकता था और ये चीज़ बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकती थी। अब सारे एस्ट्रोनॉट्स उस ऑर्गेनिज्म को मारने की कोशिश कर रहे थे और वो साथ ही इस रूम में पॉइजनस गैस छोड़ देते हैं, जिसमें रोरी और केल्विन थे। लेकिन केल्विन अब बहुत ज़्यादा चालाकी से उन ओपनिंग्स को ढूंढ रहा था, जिन ओपनिंग से वो पॉइजनस गैस आ रही थी, ताकि वो उन ओपनिंग्स को यूज़ करके वहाँ से निकल सके। एस्ट्रोनॉट जैसे ही वो चीज़ देखते हैं तो वो जल्दी से सारी ओपनिंग्स बंद करने लगते हैं, लेकिन उनका कंप्यूटर सिस्टम ख़राब होने की वजह से उनको एक एक करके वो ओपनिंग्स बंद करनी पड़ती थी और अचानक एक ओपनिंग में से वो केल्विन बाहर आ जाता है और सभी एस्ट्रोनॉट एक अर्थ के लिए मैसेज रिकॉर्ड कर रहे थे, जिस पर वो बताते हैं कि ऑर्गेनिज्म बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है, लेकिन वो अर्थ से कम्युनिकेट नहीं कर पाते क्योंकि इनका ट्रांसमीटर कुछ ख़राब हो जाता है। इनमें से एक एस्ट्रोनॉट फैसला करती है कि वो बाहर जाकर इन ट्रांसमीटर्स को ठीक करेगी। यहाँ वो एस्ट्रोनॉट देखती है कि ट्रांसमीटर बहुत ज़्यादा गर्म हुआ है, पर जब वो इसका कूलिंग सिस्टम खोल कर देखती है तो वहाँ पर वही ऑर्गेनिज्म केल्विन था और वो जल्दी से वहाँ से निकलकर इस एस्ट्रोनॉट के सूट पर चिपक जाता है। यहाँ अब केल्विन ने इनके सूट को बहुत मजबूती से जकड़ लिया था क्योंकि वो सूट के अंदर जाना चाहता था, लेकिन सूट बहुत ज़्यादा सिक्योर होने की वजह से वो अंदर तो नहीं जा पाता। लेकिन डॉक्टर के सूट का कूलिंग पाइप टूट जाता है, जो कि इनकी ऑक्सीजन और टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए था, और ऐसे ही इस कूलिंग पाइप का सारा मॉइस्चर उनके हेलमेट पर आ जाता है और अभी इन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। यहाँ बाकी एस्ट्रोनॉट उस एस्ट्रोनॉट को अंदर लाना चाहते थे, लेकिन वो एस्ट्रोनॉट अब स्पेसशिप का दरवाज़ा वापस बंद कर देती है क्योंकि उसके साथ वही ऑर्गेनिज्म था जो बहुत ज़्यादा खतरनाक था। वो इस ऑर्गेनिज्म को लेकर स्पेस में कूद जाती है, लेकिन वो ऑर्गेनिज्म वापस स्पेसशिप तक आ जाता है। ऐसे वो लेडी एस्ट्रोनॉट मर जाती है। वो ऑर्गेनिज्म स्पेसशिप के अंदर आना चाहता था और सिर्फ एक ही जगह से अंदर आ सकता था, और वो स्पेसशिप का थ्रस्टर था जहाँ से स्पेसशिप के इंजन से हीट बाहर निकलती थी। लेकिन अब अंदर बचे हुए लोग एस्ट्रोनॉट्स ये फैसला करते हैं कि जैसे ही केल्विन किसी भी थ्रस्टर के ऊपर आएगा हम इंजन को स्टार्ट कर देंगे, जिससे थ्रस्टर में बहुत ज़्यादा हीट आ जाएगी और हीट से वो मर जाएगा। वो लोग केल्विन को बाहर रखने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं और इस कोशिश में उनका फ्यूल बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और इसी सिचुएशन में वो स्पेसशिप अर्थ की तरफ मूव करने लगती है, लेकिन वो स्पेसशिप को अर्थ की तरफ नहीं ले जा सकते थे क्योंकि इनके साथ केल्विन भी वहाँ जा सकता था, जिसको वो अर्थ पर लेकर जाना नहीं चाहते थे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक था। यहाँ पर वो लोग बहुत मुश्किल से अपनी स्पेसशिप ट्रबल करते हैं, थ्रस्टर को भी ऑफ कर देते हैं, जिसकी वजह से केल्विन अब स्पेसशिप के अंदर आ जाता है। फिर थोड़ी देर में वो देखते हैं कि डॉक्टर ह्यू की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी थी और यहाँ दूसरे एस्ट्रोनॉट्स को पता चलता है कि डॉक्टर ह्यू को हार्ट अटैक आया है और वो इन्हें इलेक्ट्रिक शॉक्स भी देते हैं। इसी वक्त दूसरे एस्ट्रोनॉट्स को उनका पाँव भारी लगता है, जैसे कि उनके यूनिफॉर्म के अंदर कोई चीज़ हो।
और जैसे ही वो उनका यूनिफॉर्म खोलती है तो वहाँ पर वही ऑर्गेनिज्म कैल्विन था। वो अब बहुत बड़ा हो चुका था और डॉक्टर ह्यूग इसे इसलिए फील नहीं कर पाए थे क्योंकि वो एक हैंडीकैप थे। डॉक्टर ह्यूग मर गए थे और वो कैल्विन बाकी एस्ट्रोनॉट्स को मारना चाहता था। तभी दो एस्ट्रोनॉट्स वहाँ से बाहर की तरफ मूव करते हैं और एक एस्ट्रोनॉट अपने स्लीपिंग वार्ड में चला जाता है। कैल्विन यानी वो ऑर्गेनिज्म इसके स्लीपिंग पॉड की तरफ जाता है और इसका मिरर तोड़ने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन वो मिरर बहुत स्ट्रॉन्ग था और वो नहीं टूटता। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बाकी दोनों एस्ट्रोनॉट्स एक ट्रैप यूज़ करते हैं। जैसे ही वो एलियन डॉक्टर ह्यू की बॉडी को खा रहा था और इतनी ही देर में हम देखते हैं कि अर्थ से एक और एयरक्राफ्ट इनकी स्पेसशिप तक आता है। इस एयरक्राफ्ट का काम था स्पेसशिप को वापस स्पेस की तरफ धकेल देना, क्योंकि जब कमांडर एस्ट्रोनॉट ने अर्थ के लिए वो मैसेज रिकॉर्ड किया था जिसमें उसने बताया था कि एलियन बहुत ज़्यादा खतरनाक है, तो वो इनका कनेक्शन टूटने से पहले ही अर्थ तक पहुंच गया था। वहाँ वो एस्ट्रोनॉट जो अपने स्लीपिंग पॉइंट में बंद था, उसे लगता है कि अर्थ से ये रेस्क्यू शिप आई है, इसीलिए वो अपनी पोर्ट से निकलकर इसके रूम तक चला जाता है, जहां बाकी दोनों एस्ट्रोनॉट्स ने इस एलियन को बंद किया हुआ था। फिर वो एलियन इस आदमी पर भी अटैक कर देता है और ऐसे ही वो एस्ट्रोनॉट भी मर जाता है। यहाँ सिर्फ दो एस्ट्रोनॉट बच गए थे। फिर वो दोनों फैसला करते हैं कि इनमें से एक अर्थ तक जाएगा और दूसरा इस एलियन का ट्रैप बनकर स्पेस तक जाएगा। वो दोनों ऐसा ही करते हैं। डेविड एस्ट्रोनॉट इस एलियन का चारा बनते हुए इसे अपने पार्ट तक ले जाता है और इसे यहाँ पर बंद कर देता है। और दूसरी तरफ दूसरी एस्ट्रोनॉट अर्थ के लिए एक मैसेज रिकॉर्ड कर रही थी, जिसमें वो बताती है कि एस्ट्रोनॉट डेविड ने अर्थ वालों के लिए कैसे सेक्रीफाइस दिया। हम देखते हैं कि एक पॉड अर्थ की तरफ जा रहा था और दूसरा स्पेस की तरफ, और थोड़ी ही देर में हम देखते हैं कि एक पॉड अर्थ पर पानी में आकर गिरता है, जहां फिशर ज़मीन पर इस पॉड को देख लेते हैं और यहाँ आते हैं। ये पॉड इस एस्ट्रोनॉट का था जो एलियन को लेकर गिरा था और वो अर्थ तक इस तरह पहुंचा था क्योंकि स्पेस में इससे कोई चीज़ टकरा गई थी। दूसरी तरफ वो लेडी एस्ट्रोनॉट स्पेस में ही कहीं गुम हो गई थी और इस तरह वो एलियन अर्थ पर आ चुका था। और इसी के साथ ही ये मूवी एंड हो जाती है। Thank you for watching this video.